हेलो दोस्तों प्रेगनेंसी में नाजियल पानी कब से पीने शुरू करने चाहिए और नाजियल पानी पीने के क्या-क्या फायदे होते हैं इस मीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हूं ताकि आप नाजियल पानी पीने के फायदे जान सकें और कब से शुरू करना है ये भी जान सकें दोस्तों, गर्भाविस्था के दोरान नार्यल पानी का सेबन बहुत फायदे मंद होता है ये आपके और आपके सीसू के लिए बहुत लावदायक है जब आपको यूरिन इनफेक्शन होने लगे जलन होने लगे उस समय आपको नार्यल पानी का सेबन करना सुरू कर देने चाहिए बहुत सी महिलाओं को प्रेग्रेंसी के दोरान यूरिन इनफेक्षन की समस्या रहती है ऐसे में नार्यल पानी का सेबन करना उनके लिए काफी लाबकारी होगा infection को दूर करने में मदद मिलेगी अगर blood से जुड़ी कोई समस्याएं होने लगे तो आपको नार्यल पानी सुरू कर देना चाहिए अगर सरीर में खून की कमी हो रही है गरभावस्था के दोरान blood pressure high low हो रहा है तो नार्यल पानी का सेबन जरूर सुरू कर देने चाहिए इसमें कई सारे minerals होते हैं जो सरीर में खून की कमी को पूरा करता है और blood pressure को भी नर्मल डखने का काम करता है दोस्तों pregnancy के दोरान सरीर में पानी की भरपूर मात्रा का होना बहुत जरूरी होता है ऐसे में नार्यल पानी आपकी सरीर में पानी की मात्रा को बढ़ाने में मदद करता है जिससे के बल गर्भ बतिस्त्रे को ही नहीं बलकि गर्भ में पल रहे सीसु को भी इसके फैदे मिलते हैं जब आपको ऐसा लगे hormonal imbalance हो गया है सरीर में कई सारे समस्याएं होने लगी है hormonal बतलाफ तेजी से होने लगा है ऐसे में आपको ठकान, कमजोरी, morning सिकने जैसी परिसानिया होने लगे तो नार्यल पानी का सेबन सुरू कर देना चाहिए इससे आपको energy मिलेगी और hormones भी आपका balance में रहेगा दोस्तों जब आपको ऐसा लगे कि बार बार आपको सर्दी खासी जुकाम बुखार हो रहा है तो इसका ये मतलब होता है कि आपकी रोग प्रतिरोधक छमता कम हो परी है ऐसी समय में आपको नार्यल पानी का सेबन करना सुरू कर देने चाहिए नार्यल पानी में ऐसे कई तरह के पोशक तत्तो होते है जो गर्भ में पल्ध है सीसु के स्वास्त को बेहतर बनाने में मदद करते है सीने में जलन की समस्या भी कई महलाओं के साथ होती है अगर ऐसा लगता है कि रात को खाना नहीं पचता है आपको जलन होने लगता है सीने में तो समय भी आपको नाजगल पानी का सेबन सुरू कर देने चाहिए प्रेगनेंसी के दोरान कबजी की समस्या अगर आपको होने लगे तो आपको नाजगल पानी का सेबन सुरू कर देने चाहिए ताकि इस समस्यासे आपको निजाद मिल सके जब आपको ऐसा लगे कि दिन में ठाकान ज़ादा हो जाती है सुवे ठाकान ज़ादा होता है तो ऐसे समय में भी आपको नार्यल पानी का सेबन शुरू कर देना चाहिए ताकि शरीज में मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाय रखने में मदद मिले और नियमित रूप से अगर आप इसका सेबन करते हैं तो शरीज में ओर्जा भी बनाय रखने में मदद मिलेगी कमजोरी आपको नहीं होगी अब आप समझ गए होंगी दोस्तों कि नारगल पानी कब से शुरूं करने चाहिए तो प्रेग्नेंशी में कभी भी आप नारगल पानी का सेवन कर सकती हैं आपके लिए काफी फायदे मंद है आपके गर्भ के लिए काफी फायदे मंद है और गर्भाबस्था में कोई समस्या नहीं आए इसके लिए भी नाजगल पानी बहुत जरूरी होता है आसा करती हूँ ये जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी आप प्लीज इस वीडियो क लाइक करें शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू भेरे मच